अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे uk इमिग्रेशन के हवाले से कि uk में मौजूद जो एमपीज़ हैं उन्होंने इलीगल इमिग्रेंट्स के हक़ में आवाज़ बुलंद करने पर uk की होम सेक्रेटरी Priti Patel का अहम बयान जारी हो गया है। उनका इस हवाले से क्या कहना है आज की वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। तो जैसा कि मैंने आपके साथ अपनी लास्ट वीडियो में भी शेयर किया था कि चंद इमिग्रेंट्स ने अपने इलाकों के एमपीज़ के पास जाकर मदद तलब की कि इस वबा के दौरान हालात उनके इंतहाई ख़राब हैं, तो उन एमपीज़ ने अपनी पीआर हाई करने के लिए उन्होंने थोड़ा बहुत इनके हक़ में आवाज़ को बुलंद किया और अब इनका यही कहना था कि इनको होम ऑफिस के पास जाकर अपने मुतालबात या एहतजाज करना चाहिए क्योंकि होम सेक्रेटरी जो हैं वो इनके हक़ में अच्छे फ़ैसले नहीं कर रही हैं। तो इन एमपीज़ की तरफ से सिर्फ इमिग्रेंट्स को खुश करने के लिए थोड़ा बहुत बोला गया है, मगर अब इस हवाले से होम सेक्रेटरी Priti Patel के नए बयानात जारी हुए हैं। उनका कहना है कि ये एमपी सिर्फ और सिर्फ अपनी पीआर हाई करने के लिए इन इमिग्रेंट्स की हमायत कर रहे हैं और इनको झूठी तसल्लियाँ दे रहे हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। और इनका कहना था कि इन एमपीज़ की जानिब से इन इमिग्रेंट्स को ये सिखाया जा रहा है कि आप ऐसे करो, एहतजाज करो। तो इस जानिब से उनका कहना था कि मुल्क में ऑलरेडी वबा के बाइस हालात ख़राब चल रहे हैं, तो इस वजह से भी अभी इन इमिग्रेंट्स के हवाले से सही फ़ैसला लेना मुमकिन नहीं है, मगर ये एमपीज़ इनको गलत साइड पर लेकर जा रहे हैं, जबकि अभी मुल्की सूरत हाल भी ख़राब है, लॉकडाउन की वजह से काफ़ी अदारे भी बंद हैं, तो अभी इनके बारे में फ़ैसला करना मुमकिन नहीं। इसलिए उन्होंने एमपीज़ को वार्निंग जारी की है कि वो इनकी हौसला अफजाई ना करें, अभी हम इनसे मुतल्लिक फ़ैसला नहीं ले सकते हैं। उनका मज़ीद कहना था एमपीज़ को कि आपको साथ देना चाहिए, ना कि इन इलीगल इमिग्रेंट्स का। तो जैसे कि आप जानते ही हैं कि Priti Patel हमेशा से ही इलीगल इमिग्रेंट्स के मामले में बिल्कुल भी अच्छे फ़ैसले नहीं लेती हैं। उनका यही कहना है कि इनको ऐसे ही रहने दिया जाए ताकि आने वाले इमिग्रेंट्स को रोका जा सके, इनको सबक दिया जा सके। तो ये थी आज की अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। इसी तरह मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़।